नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel S B medicine में। आज अपन बात करने वाले हैं macbery drops के बारे में। macbery drops को मैकलोड्स फार्मा बनाता है, जिसकी जो प्राइस है वो है बासठ रुपए पर पैक। ये पंद्रह एम एल के पैक में होता है, जिसमें जो कंटेंट डाला गया है वो है levosalbutamol zero point पच्चीस एम जी और एम्ब्रोक्सोल होता है इसमें सात पॉइंट पांच एम जी। इसका यूज आप स्पेशली डॉक्टर की सलाह से करें तो ज्यादा बेहतर रहेगा। ये ड्रॉप आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। macbery drops को बच्चों में खांसी और अस्थमा के इलाज में यूज किया जाता है। ये ड्रॉप गाढ़े म्यूकस को पतला करता है और खांसी में आराम दिलाता है। ये खांसी की फ्रीक्वेंसी को कम करता है। अगर मरीज को गड़गड़ाहट की समस्या हो रही है, सीने में जकड़न की समस्या है, सामान्य सर्दी जुकाम है, सी ओ पी डी यानी क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज है या फिर ब्रोंकाइटिस है, तब ऐसी सभी समस्याओं में इसका यूज काफी इफेक्टिव है, काफी असरदार है। ये एक स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की बेहतरीन दवा है जिसका टेस्ट काफी अच्छा है। इस ड्रॉप में जो लेवोसाल्बुटामोल है वो एक ब्रोंकोडायलेटर है जो एयरवेज की मसल्स को रिलैक्स कर उन्हें चौड़ा कर देता है, जिससे कि आपको सांस लेने में आसानी हो जाती है। और एम्ब्रोक्सोल एक म्यूकोलाइटिक दवा है जो बलगम को पतला और ढीला करता है, जिससे ये खांसी के साथ बाहर निकल जाता है और आपको खांसी में आराम मिलता है। कई बार क्या होता है कि बच्चे को बहुत ही तेज सर्दी जुकाम या निमोनिया हो जाता है, तो ऐसे में बच्चे के फेफड़े में सूजन आ जाती है, बच्चा खांस खांस के परेशान हो जाता है। कई बार तो बच्चा इस खांसी की वजह से उल्टियां तक कर देता है, मतलब इतना परेशान होता है कि बच्चे को सांस लेने तक में बहुत ज्यादा तकलीफ होने लग जाती है। तब ऐसे में इसका यूज कर आप बच्चे को काफी ज्यादा आराम दिला सकते हो। बच्चे के अगर गले में खराश हो रही है, गले में इरिटेशन या फिर जलन हो रही है, कंजेशन की समस्याएं, तब भी ऐसे में इसका यूज सबसे ज्यादा इफेक्टिव है, काफी अच्छा है। इस तरह की जो समस्याएं वो अगर अडल्ट में हो रही हैं तो डॉक्टर आपको गर्म नमकीन पानी के गरारे करने की आपको कहते हैं और आपको बहुत ज्यादा आराम मिलता है। इस टाइम आपको तली गली चीजें, घी की चीजें, खट्टी चीजें आपको यूज में लेने की मना किया जाता है। बच्चों को ऐसी प्रॉब्लम्स में इस ड्रॉप के साथ कई बार डॉक्टर्स एंटीबायोटिक दवा भी, जो भी एंटीबायोटिक ड्रॉप होते हैं वो भी यूज में लेने की सलाह दे सकते हैं। इनके साथ ही अगर इस टाइम आप ज्यादा मात्रा में फ्लूइड का यूज करें और तो मतलब उससे क्या आपको और ज्यादा जल्दी और बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। बात कर लेते हैं इसके सावधानी के बारे में। तो बच्चे को अगर कोई भी जन्म से विकार है, कोई भी ब्लड डिसऑर्डर है, कोई भी सीवियर डिसऑर्डर है, हार्ट डिजीज है, तो ऐसी सभी कंडीशंस में इसका यूज करने से पहले बच्चे की जो भी कंडीशंस हैं वो डॉक्टर्स को जरूर बताएं। डोज की अपन बात करें तो नॉर्मली से बच्चों में एक एक एम एल आपको सुबह शाम देने कहा जाता है और अगर बच्चा अगर बड़ा है तो उसे एक से डेढ़ एम एल आपको सुबह शाम भी देने की डॉक्टर्स कह सकते हैं। तो इसका जो डोज होगा वो अलग अलग मरीज में उनकी जो कंडीशन है और उनकी एज के अनुसार इसका डोज होता है। तो बेटर ये रहेगा कि जितना और जैसे आपको डॉक्टर बताएं वैसे आप इसका यूज करें। जानते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो जो कॉमन साइड नजर आ सकते हैं उसमें है हार्ट रेट बढ़ जाना, कपकपी होना, भूख की कमी रहना, मुंह का स्वाद बदल जाना और पेट में गड़बड़ी हो सकती है। ये साइड इफेक्ट कुछ टाइम के लिए होते हैं, कुछ टाइम बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। हाँ, अगर यही साइड इफेक्ट लंबे टाइम तक बने रहते हैं या फिर इनके अलावा कोई भी अदर कंडीशन क्रिएट होते हैं, तब ऐसे में आप इसका यूज बंद करें और तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.